हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में जानेंगे कि हमारे पास ये एक Angal valve है जो कि जैसे हमने खोलने की कोशिश की और ये टूट गया। हमने इस हौज को खोलने की कोशिश किया है और ये Angal valve जो कि टूट गया है। ये पुराना होने की वजह से टूट जाता है। कभी भी हम खोलना चाहते हैं, जैसे पुराना हो गया हो कहीं पे भी, तो जैसे हम ट्राई करते हैं कि आसानी से खुल जाए, लेकिन ये खुलता नहीं है और इसमें टूट जाता है। तो ये इसके अंदर थ्रेड टूट चुका है और इसको निकालने के लिए बहुत सी आसान तरीका है। आप एक एक्सुबलेट लेंगे, यहाँ पे क्या करेंगे, आप एक सुबलेट एक लेंगे और इसको क्या करेंगे, एक्सुबलेट की सहायता से इसको क्या करेंगे, काटेंगे। जैसे हम यहाँ पे एक्सुबलेट लिए हुए हैं और एक्सुबलेट से यहाँ पे एक नीचे काटेंगे, कट लगाएंगे और एक थोड़ी दूर पे कट लगाएंगे। दो कट इसमें लगाएंगे अच्छी तरह से। जब हम कट लगाएंगे तो पता लग जाएगा, जैसे हमने यहाँ पे लगाया हुआ है तो ये हमने कट लगा दिया हुआ है। जैसे हमने कट लगाया वो पता लग गया यहाँ पे कट लगा हुआ है। और नीचे तक जब हम थ्रेड पे जाएंगे तो वहाँ पे पता लग जाता है, हमें आवाज़ आती है कि हमें कट लग चुका है। तो और पतला एक स्क्रू ड्राइवर लेंगे इस तरह से और पतले स्क्रू ड्राइवर की सहायता से हम इसको धीरे से निकालने की कोशिश करेंगे। हम क्या करेंगे, वहाँ पे दो कट लगाएंगे और दो कट लगाने के बाद जैसे हम यहाँ पे लगा लिए हैं और जैसे हमने इसको ड्राइवर को ले करके और धीरे से निकालने की कोशिश की है, यहाँ पे आराम से जैसे निकल रहा है। और ध्यान रहे कि जैसे हम इसको निकालेंगे काटने के बाद तो अंदर नहीं गिरना चाहिए। अगर ये अंदर गिरता है तो पानी जो है कि ब्लॉक हो जाएगा, बंद हो जाएगा और फिर पानी नहीं आएगा और पाइप फंस जाएगा। तो इसमें ध्यान रहे कि हमें अंदर न गिरे और ये आसानी से हम खोल करके इसको निकाल लें। जैसे हम यहाँ पे निकाल रहे हैं तो इस तरह से आप भी आसानी से और एक पतले स्क्रू ड्राइवर को, जो नुकीला थोड़ा स्क्रू ड्राइवर हो, और आसानी से निकाला जा सके। जैसे यहाँ पे अभी ये टाइट पता लग रहा है यहाँ पे, तो हम स्क्रू ड्राइवर की सहायता से थोड़ा सा एक पिलास हो या इसको छोटा सा थोड़ी कोई हो, हल्का सा इसको हल्की हल्की मारेंगे इसको, तो ये आसानी से बाहर आ जाएगा और आराम से निकल जाएगा। जैसे ये निकल चुका है, हम इसको दो कट लगाए हैं, दो कट लगाने के बाद निकालें तो आसानी से निकल जाता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आसानी से निकलता है। तो और स्क्रू ड्राइवर जो हमारा है, इस पतले स्क्रू ड्राइवर से हम थ्रेड को साफ़ कर लेंगे ताकि हम दोबारा Angal valve को लगाएं तो आसानी से लग जाए। तो हम थ्रेड को आसानी से साफ़ कर लेंगे ताकि नए वाले हम जब Angal valve लगाएंगे तो ये आसानी से लग जाएगा। जब भी हमें कोई सी प्रॉब्लम आती है तो हमें इसी तरह से आसानी से काट करके इसको एक्सुबलेट की सहायता से काट करके निकाल लेना चाहिए और इस तरह से अच्छी तरह साफ़ कर देना चाहिए ताकि हमें कोई दिक्कत ना हो। इसे बहुत लोगों को पता नहीं रहता है इस कैसे कि जब ये टूट जाता है तो बहुत लोग पता नहीं रहता है, मिस्त्री बुलाते हैं। बगैर मिस्त्री के भी आप आसानी से कर सकते हैं इसको, जैसे हमने वीडियो में बताया हुआ है। तो मुझे आशा है कि आप समझ गए होंगे इस वीडियो को किस तरह से काटा जाता है, किस तरह निकाला जाता है। अब आसानी से इसे हमने साफ़ कर दिया ये पूरा, और हमने साफ़ करके पूरा जो है कि निकाल दिया हुआ है। और पूरा साफ़ करके निकालने के बाद नया Angal valve लेंगे, फिर इसमें टेफ्लॉन टेप लगाएंगे और इसको आसानी से फिर से दोबारा से लगा लेंगे। जहाँ पे थ्रेड में कुछ ज़्यादा अगर फंसा हुआ हो तो अच्छा आसानी से साफ़ कर लें अच्छी तरह से। जैसे हमने पतले थ्रेड जैसे मैं साफ़ कर रहा हूँ, इस तरह से आप भी साफ़ कर लें अगर थ्रेड में ज़्यादा कुछ लगा हुआ है तो।
अब हम यहाँ पे हमने नया Angal valve लगा दिया हुआ है। अब इसको हम ये पुराने वाले को फेंक देंगे, नए वाले को हमने अभी फिक्स कर दिया हुआ है आसानी से। यहाँ पे अभी ठीक हो गया है। इसको खोल के एक बार चेक कर लेंगे, पानी आ रहा है अंदर, कचरा तो नहीं गया, फंसा तो नहीं। हम इसको अभी हमारा ठीक हो चुका है। कैसा लगा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताएं। आशा करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली वीडियो आसानी से देख सकें। वीडियो को लाइक कर।